Welcome to banking process guys. आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे HDFC bank Tata Neu plus credit card का। Tata Neu card में कितने बेनिफिट मिलते हैं, फी एंड चार्जेस क्या है, ये कार्ड बनवाने के लिए एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया क्या बना हुआ है, टोटल डिटेल इस वीडियो में हम एक्सप्लेन करेंगे। सो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिए। चैनल पर अगर आप नए हैं, पहली बार आपने विजिट किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। जब आपके पास में HDFC bank Tata Neu card receive होगा तो आपको इस तरह का एक प्रीमियम कार्ड ऑफर किया जाता है। credit card को आप देख सकते हैं, रुपे प्लेटिनियम का ब्रांडिंग है। रुपे नेटवर्क के साथ में ये कार्ड होने के कारण आप इस कार्ड को UPI से लिंक कर सकते हैं। UPI से लिंक करके जो भी आप payment करेंगे, जो भी आप स्पेंड करेंगे, वन परसेंट का आपको UPI payment पर भी कैशबैक दिया जाएगा। रुपे कार्ड का यही बेनिफिट है आज की डेट में। और ये कार्ड जब मैंने अप्लाई किया तो मुझे इस कार्ड का इंस्टेंट अप्रूवल मिल गया था। 51,000 का एक लिमिट मिला था। आपके लिए भी बेस्ट अपॉर्चुनिटीज है। ये कार्ड अगर आपको बनवाना है तो वीडियो के डाउन में आपको मैंने लिंक प्रोवाइड कर लिया है। लिंक पर क्लिक करके अगर आप कार्ड के लिए आवेदन करते हैं तो आपका अप्रूवल रेट थोड़ा हाई हो जाता है। अभी के टाइम में HDFC बैंक इस credit card का अप्रूवल थोड़ा ज्यादा प्रोवाइड कर रहा है अपने कस्टमर को। और कार्ड अगर आपका अप्रूव हो जाता है तो Joining Fee पे करने का रिक्वायरमेंट नहीं है, लिमिटेड टाइम के लिए ऑफर है। ये आपको एक यूनिक बेनिफिट हो जाएगा। ज्वाइनिंग बेनिफिट आपको पे नहीं करना है। सेकेंड ईयर से रिन्यूअल चार्जेस डेबिट होना स्टार्ट हो जाएगा। इस credit card का जो रिन्यूअल चार्जेस है four hundred ninety nine rupees plus applicable taxes है। लेकिन दोस्तों आप प्रीवियस के ईयर में एक लाख रुपए को स्पेंड कर लेते हैं इस कार्ड का यूज करके तो आपका रिन्यूअल चार्जेस भी वेव ऑफ हो जाता है। credit card का मेन बेनिफिट सेवन परसेंटेज का कैशबैक है। जो भी tata neu के पार्टनर ब्रांड है उस पर आप स्पेंड करते हैं तो आपको यहां पर five percent plus two percent seven percentage का कैशबैक ऑफर किया जाता है। एज ए नियो कॉइन में आपको ये कैशबैक मिलेगा, नियो कॉइन आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। tata neu के पार्टनर ब्रांड लाइक आप Big Basket, Air Asia, Tata one M G, Croma, Tata Cliq, West Side, Titan, Tanishq and I S C L ये tata neu के टॉप पार्टनर ब्रांड है। इन पर आप स्पेंड करते हैं तो आपको सेवन परसेंटेज का cashback as a Tata Neu coin में ऑफर किया जाता है। कार्ड का यूज करके जो भी आप स्पेंड करते हैं, खर्च करते हैं, पर एनुअल आप थर्टी फाइव थाउजेंड का सेविंग कर सकते हैं अपने खर्चों पर। कार्ड का यूज करके आप UPI से payment करेंगे, वन परसेंट का आपको कैशबैक दिया जाएगा। ये कैशबैक लेने के लिए आपको tata Neu ऐप के माध्यम से UPI payment करना है तो ही आपको वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। अगर आप थर्ड पार्टी ऐप का यूज करते हैं like PhonePe, Google Pay, any UPI third party app का यूज करेंगे तो आपको ओनली फॉर 0.25% का ही कैशबैक दिया जाएगा।
UPI वाली कैटेगरी में आप मैक्सिमम 500 पॉइंट ही अर्न कर सकते हैं। कार्ड का यूज करके आप बिल पेमेंट पे करते हैं, like broadband, water bill payment, electricity bill payment, कोई भी आपका बिल पेमेंट हो, बिल पेमेंट पे करने पर टू परसेंटेज का आपको cashback as a neo coin में ऑफर किया जाएगा और मैक्सिमम पॉइंट आप एक महीने में 2000 अर्न कर सकते हैं। एंड दोस्तों टॉप ब्रांड के अलावा, बिल पेमेंट के अलावा आप कहीं पर भी स्पेंड करते हैं, ऑल अदर स्पेंड पर आपको वन परसेंटेज का बेनिफिट मिलेगा। लेकिन दोस्तों कुछ ऐसी कैटेगरी है जहां पर आप स्पेंड करते हैं तो आपको कोई भी कैशबैक नहीं मिलेगा, लाइक ईएमआई पेमेंट हो गया, कैश विड्रॉवल हो गया, वॉलेट रिलोड हो गया, रेंटल पेमेंट हो गया, फ्यूल ट्रांजैक्शन हो गया एंड एक्सेट्रा। इनमें आपको कोई भी रिवॉर्ड पॉइंट का बेनिफिट नहीं मिलेगा। जितने भी दोस्तों आप न्यू कॉइन अर्न करते हैं, रिवॉर्ड पॉइंट अर्न करते हैं, उन पॉइंट का यूज करके आप tata neu ऐप पर शॉपिंग कर सकते हैं, अपने रिवॉर्ड पॉइंट को आप रिडीम कर सकते हैं। एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू आपको एक रुपए ऑफर की जाती है। काफी शानदार वैल्यू है HDFC Tata Neu plus credit card में। तो इन पॉइंट को रिडीम करने के लिए आप tata neu ऐप पर विजिट कीजिए, कोई भी प्रोडक्ट कैटलॉग में आप शॉपिंग कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो अपने credit card के स्टेटमेंट के अगेंस्ट भी अपने पॉइंट को रिडीम कर सकते हैं। पॉइंट को रिडीम करते हैं तो आपको ninety nine rupees plus applicable taxes charges pay करना होगा। इस रिवॉर्ड पॉइंट की जो वैलिडिटी है वो एक साल की है। जब आप रिवॉर्ड पॉइंट अर्न करते हैं तो विद इन ए वन ईयर में आपको अपने पॉइंट को रिडीम करना है। कार्ड का यूज करके आप फ्यूल पर ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको वन परसेंट का सरचार्ज बेनिफिट मिलेगा। आपका जो फ्यूल ट्रांजैक्शन है वो मिनिमम 400 और मैक्सिमम 5000 के अंडर होना चाहिए। और दोस्तों मैक्सिमम आपको सरचार्ज का बेनिफिट एक महीने में टू फिफ्टी रुपीज का ऑफर किया जाता है। tata Neu Card में आपको four complimentary domestic airport lounge access का बेनिफिट होता है। आप जब भी फ्लाइट में ट्रैवल करते हैं तो वेटिंग के लिए आप लॉन्ज का यूज कर सकते हैं। दोस्तों HDFC bank Tata Neu plus card का यूज करके आप ग्रोसरीज पर स्पेंड करते हैं तो यहाँ पर कैपिंग है। ग्रोसरीज वाली कैटेगरी में आप मैक्सिमम एक महीने में वन थाउजेंड पॉइंट को ही अर्न कर सकते हैं। credit card के एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया की बात करें तो ये कार्ड बनवाने के लिए आपका मिनिमम एज 21 ईयर का होना चाहिए और मैक्सिमम एज 65 ईयर का। ये कार्ड सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉय दोनों ही टाइप के इंडिविजुअल अप्लाई कर सकते हैं। आपका मिनिमम मंथली इनकम 25,000 का होना चाहिए अगर आप सैलरीड पर्सन है। सेल्फ एम्प्लॉय है, खुद का कोई बिजनेस है तो मिनिमम आईटीआर आपका सिक्स लाख रुपीज का फील होना चाहिए। कार्ड के डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट की बात करें तो आपका identity proof, address proof, PAN card होना मैंडेटरी है and income proof. Income criteria मैंने आपको बता दिया है। कार्ड आपको अप्लाई करना है तो वीडियो के डाउन में लिंक है, आप घर बैठे इजी वे से विद इन ए फाइव मिनट में tata Neu Card के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
दोस्तों, मैं इस credit card को लगभग 15 मंथ से यूज कर रहा हूं। credit card काफी शानदार है। कार्ड का यूज करके मैं UPI से ही ट्रांजैक्शन करता हूं। फोन पे के माध्यम से ट्रांजैक्शन होता है, tata Neu ऐप के माध्यम से भी आप UPI कर सकते हैं। तो UPI का जो बेनिफिट है, वन परसेंटेज का आपको जो बेनिफिट है वो Tata Neu card के साथ में ऑफर किया जाता है और आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटीज है। कार्ड को अगर आप बनवाते हैं तो आपको Joining Fee पे करने का रिक्वायरमेंट नहीं रहेगा। कार्ड का फी चार्जेस मैंने आपको बता दिया है, लेकिन दोस्तों कार्ड का यूज करके आप कुछ ऐसी कैटेगरी में स्पेंड करते हैं तो आपको एडिशनल चार्जेस पे करना होता है। लाइक अगर आप इस कार्ड का यूज करके फॉरेन में ट्रांजैक्शन करते हैं, विदेश में कोई लेन देन करेंगे तो आपको अपने ट्रांजैक्शन अमाउंट पर 3.5% का एडिशनल चार्जेस पे करना होगा। एटीएम से कैश मनी को विड्रॉ करते हैं 2.5% का चार्जेस लगता है, मिनिमम 500 एप्लीकेबल है। एंड दोस्तों कार्ड का जो भी आउटस्टैंडिंग बिल अमाउंट है, जो भी आपका बिल जनरेट होता है उसको आप टाइमली पे नहीं करते हैं तो उसका आपको इंटरेस्ट पे करना होता है 3.75% पर मंथ के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों आपको भी सेविंग करना है अपने UPI ट्रांजैक्शन पर। UPI ट्रांजैक्शन आप ज्यादा करते हैं तो ये कार्ड आपको बेनिफिट दिलवा सकता है। tata के जो टॉप ब्रांड है उन पर अगर आपका स्पेंड होता है, ऑनलाइन आपके खर्चे होते हैं, तो ये कार्ड आपको अपने स्पेंड पर डेफिनेटली बेनिफिट दिलवा सकता है। कार्ड काफी बेहतरीन है, आप इस कार्ड को बना सकते हैं। वीडियो के डाउन में लिंक है, कार्ड को आप आज ही अप्लाई कीजिए। अगर दोस्तों आपका कार्ड अप्रूव होता है, आपको इस तरह से कार्ड मिलता है, तो वीडियो के डाउन में आप कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। वीडियो अगर आपको बेहतर लगा हो तो एक लाइक कर लीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में और हमारे चैनल Banking process को आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज की इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिले।